कहता है एक लॉन्ग वायर है, इनफाइनाइट वायर है। हम सबको पता है कि infinite wire non uniform field बनाता है, यहाँ से पास में ज़्यादा फील्ड होता है, दूर जाएंगे तो फील्ड कम होता चला जाता है। कहता है एक करंट आई फ्लो रहा when charge Q place at the point P। तो यहाँ पर P पॉइंट पर, P पॉइंट पर अगर तुम देखोगे करंट आई फ्लो हो रहा है पॉइंट B, वेलोसिटी भी, the force on the charge. अब कहता है इसमें करंट आई फ्लो हो रहा है तो ये यहाँ पर जो चार्ज पार्टिकल पी पॉइंट पर भी वेलोसिटी से मूव कर रहा है। The instant when charge Q at the point P, जिस इंस्टेंट पर अब हम सबको पता है कि एक करंट कैरिंग वायर अगर बोर्ड के प्लेन में देखोगे, रियल लाइफ में तो सर्कल के फॉर्म में ऐसे फील्ड होता है यार, तो बोर्ड के प्लेन में वो सर्कल हर पॉइंट पे अंदर चला जाता है। तो सर्कल के ये जो क्रॉस है इस टाइप से कुछ आएगा, ठीक है। ये जो वायर फील्ड बनाएगा वो कुछ ऐसा, तो मैग्नेटिक फील्ड बोर्ड के अंदर चला गया और वेलोसिटी वेक्टर तो इधर है, तो वेलोसिटी वेक्टर इधर, तो फोर्स कैसे निकालते हैं, तो फोर्स का जो एक्सप्रेशन है वो है Q और V क्रॉस B के इक्वल है। तो Q अगर V क्रॉस B के इक्वल है तो V इधर है, B अंदर है, तो V क्रॉस B फोर्स किधर लगा, फोर्स लग गया ऊपर, ऊपर की डायरेक्शन में ये, ठीक है। तो ये जो फोर्स क्रॉस B है तो इसका मतलब है OA की डायरेक्शन में ऊपर फोर्स लगेगा। मतलब इस चार्ज पार्टिकल को अभी अगर ऐसे छोड़ोगे तो ऐसे नहीं जाएगा, ऐसे सीधा छोड़ोगे ऐसे या ऐसे सर्कल में जाएगा, इस पॉइंट पे ऐसे आएगा, और उसका जो प्लेन होगा सर्कल का वो ये बोर्ड होगा। तो along the O I, that is A option सही है।